नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिरपरिशे दोस्तों पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहधिम हतो पूर्ण जानकारी को ले करके जिहां क्या होता है सुबह बासी मुह गर्म पानी पीने से जानकर आपको हैरानी होगी और आप इस फायदे को जानकरके जरूर हर सुबह गर्म पानी पीएंगे पानी हमारे स्वास्थी का एक खास हिस्सा है स्वास्थी की दृष्टी से देखा जाए तो रोजाना आठ से दस ग्लास पानी पीना अति आवश्यक है क्योंकि पानी पीने से हमारे शरीर में हड्यों में चिकना हट रहती है और जिससे हमें च इतनी ही होती है जितनी गर्मी में पानी पीते हैं इसलिए आज हम आपको बताते हैं कि ठंड के अंदर पानी को थोड़ा गुंगुना करके पीना चाहिए जिससे पानी के भरपूर मात्रा की पूर्ती होती है और इससे सर्दी भी नहीं लगती है रोज सुबह जल्दी उठकर थोड़ा गुनगुना यानि कि गर्म पानी पीना चाहिए जिससे हमारा पेट भी साफ हो जाता है पानी को अमरित कहा गया है वास्तों में पानी का कोई वी विकल्प ही नहीं है इस धर्ती पर और हमारे शरीर में 70 प्रतिशत पानी है पानी शरीर के लिए अति अनिवारिय है पानी हमारे शरीर को बहुत से खतरनाक बिमारियों से बचाता भी है पानी हमारी तवचा को मुलायम और चमकदार बनाता है अगर हमें यह मालूम हो कि हमें किस समय कितना पानी पीना है कैसे पानी पीना है तो हमें से किसी को भी समान्य परिस्थिती में डॉक्टर के पास ज इसके कारण आप इसको हमेशा पिएंगे गर्म पानी क्यों पीना चाहिए मेडिकल सायंस के ऑनुसार नित्य सुबा खाली पेट, गर्म पानी पीने से कभ्ज और गैस जैसी पेट की तमाम समस्याएं दूर रहती हैं लेकिन गर्म पानी पीना अति उत्तम है गर्म पानी के सेवन करने से शरीर के तमाम विशैले तत्व बाहर निकल जाते हैं रोजाना सुबह एवं दिन में दो तीन बार गर्म पानी पीने से शरीर बिल्कुल स्वस्थ रहता है त्वचा चमकने लगती है युवावस्था में चेहरे पर मुहां से पिंपल्स एकने छोटे-छोटे दाने फुंसियां एक आम बात है अधिकतर केल मुहां से तहले तवचा पर निकलते हैं अता चेहरे पर क्रीम तेल कोई चिकनाई योगत्पदार्थ न लगाएं यह हार्मून की गडबड़ी तवचा की सफाई न करने पेट की ख होती हैं हालांके अधिक उम्र में भी इस तरह की समस्या परिशान करती है दरसल मुहां से तवचा में जलन और पिंपल्स होने की स्थिति को कहते हैं इन्हें हाथ से फोड़ने से चेहरे पर निशान पड़ जाते हैं मुहां से खाने पीने की गलत आदत से भी आपको हो सकते हैं कारण जब पेट अपना काम सही रूप से नहीं करता है जिसकी वजह से जो भी टॉक्सिक बाहर आ जाना चाहिए वो नहीं आ पाता है तथा रक्त में जहरीले पदार्थ फैल जाते हैं और वह इस रूप में बाहर निकलते हैं पिंपल्स से बचने के लिए ऐसे भोजन जिन में स्टार्च, प्रोटीन, वसा अधिक हो उनका सेवन करना चाहिए सफेद चिनी, कड़क चाय, अचार, कॉफी, रिफाइंड, सॉफ्ट ड्रिंक्स, आइसक्रीम, मैधे से बनी हुई चीजों से बचना चाहिए आप गर्म पानी पीने से त्वचा को किल मुहासों और दाग धबों से कैसे दूर रख सकते हैं, आए जानते हैं गर्म पानी पीने के फायदों के बारे में, जहां गर्म या हलका गुनगुना पानी पीने के चमतकारिक फायदे, सुबह जल्दी उठकर गर्म पानी पीने से हमारे शरीर की पाचन क्रिया तेज होती है, और खाने क का डिकंपोजीशन बढ़ता है सुबह गुंगुना पानी पिने से हमारा वेट कम होता है इससे हमको बहुत ज्यादा मिलता है गुंगुना पानी हमारे शरीर का ताप मान सही रखता है यानि कि बढ़ा देता है उम्रे से पहले बुढ़ापा आना एक बड़ी समस्या खास तोर पर हम महिलाओं में देखी जाती है सुबह उठकर गुनगोना से प्हेमें ऐजिंह समस्या से बचा जा सकता है उठकर गुनगोना पानी पिने से शरीर के विश्याक्त पदार्थ तथा टॉक्सीन को बाहर शरीर से निकाल सकते हैं इससे हमारे शरीर का सर्कुलेशन ठीक रहता है पानी को उबालते हुए जब उसका चौथाई हिस्सा जल जाए अर्था तीन हिस्सा पानी ही बचे तो ऐसा पानी पीना श्रेष्ट होता है ऐसा गर्म पानी का सेवन हमारे शरीर के वाद कफ और पित तीनों ह जैसी समस्याएं निकट भी नहीं आती हैं गर्म पानी त्वचा के लिए रामबाण है अगर आपको त्वचा संबंधी परिशानिया रहती हैं त्वचा में किल मुहां से भी निकलते हैं तो नित्ते सुबह शाम एक गलास गर्म पानी चाई की तरह चूसक्यां लेते हुए प अगर कोई व्यक्ति पथरी की समस्या से परिशान है तो वह सुबह शाम दोनों समय भोजन करने के पास चात एक गलास गर्म पानी का सेवन आवश्य ही करें गले में टॉंसिल होने पर या गला खराब होने पर गर्म पानी पीने से या फिर उसमें एक चूट की नमक डालकर क अब जसे रहत मिलती है गर्म पानी वजन घटाने में भी बहुत मददगार होता है रोज सुबह खाली पेट गर्म पानी में आधा निम्बू एवं एक चमच शहद मिला करके पीने से शरीर स्लिम होता है हर रोज एक गलास गर्म पानी में एक निम्बू का रस काली मिर्च एमम काला नमक डाल कर पीने से पीट का भारीपन दूर होता है और भूक भी खुल करके आती है। बुखार में गर्म पानी पीना अधिक लाफ दायक होता है। जो काम में गर्म पानी पीने से बहुत आरा मिलता है इससे कफ और सरदी शिगर ही दूर हो जाते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहदी महतोपून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों